Welcome to Gajendra education point. Gajendra education point आप सभी विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत करता है। दोस्तों, उत्तराखंड अधीनस्थ अधीनस्थ चयन सेवा आयोग UKSSSC से आपके लिए अपडेट है। अपडेट ये है दोस्तों, ये उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने एक नोटिस जारी किया है संवाद 45 45 के नाम से दोस्तों, और ये दिनांक 17/7/2020 को दोस्तों जारी किया गया है, जिसका पत्रांक रेफरेंस नंबर दो सौ सतासी है। तो इस वीडियो में दोस्तों हम कवर करने वाले हैं उत्तराखंड की बारीक से बारीक और किसी भी विज्ञापन से रिलेटेड आपकी, चाहे वो छोटी खबर हो चाहे बड़ी खबर हो या उत्तराखंड की वैकेंसी से रिलेटेड कोई भी हर खबर दोस्तों आपको सबसे पहले मिलेगी Gajendra Education Point पर, और बिल्कुल ऑथेंटिक न्यूज मिलेगी आपको, बिल्कुल प्रमाणिक न्यूज मिलेगी। तो ज़रूर देखते रहिए Gajendra Education Point. और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब आज का जो टॉपिक होने वाला है उसके बारे में थोड़ा दोस्तों चर्चा कर ली जाए। तो दोस्तों ये जो खबर है, खबर है आपके जो त्रुटिपूर्ण आवेदन पत्रों के संबंध में, यानी कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को पत्र व ईमेल के माध्यम से अभ्यर्थियों द्वारा अवगत कराया गया है कि उनके द्वारा OTR one time registration में त्रुटिपूर्ण जानकारियां दिए जाने के कारण आवेदन पत्र में भी त्रुटिपूर्ण जानकारियां दर्ज हो गई हैं। वह आवेदन पत्र सबमिट हो गया है। मतलब अभ्यर्थियों ने मेल के द्वारा, फ़ोन के द्वारा, मतलब बोर्ड को ये सूचित किया है कि जो हमने फॉर्म भरे हैं, ठीक है, जो अपना OTR करा है दोस्तों, उसमें कुछ त्रुटियां हो गई हैं और जिसकी वजह से जो हमारा फॉर्म है दोस्तों वो भी सबमिट हो गया है। अभ्यर्थियों को अवगत कराना है कि यदि उनके द्वारा आवेदन शुल्क जमा करने के उपरांत, जी हाँ एक बार पुनः नोट कर लीजिए कि अभ्यर्थियों को अवगत कराना है कि यदि उनके द्वारा आवेदन शुल्क जमा करने के उपरांत त्रुटिपूर्ण आवेदन पत्र सबमिट कर दिया गया है तो उसमें संशोधन किया जाना संभव नहीं है। जी हाँ, यदि आपने शुल्क फी, आपने जो जब OTR करा है और आपने शुल्क जमा कर दिया, आपने फीस जमा कर दी, तो उसके बाद अगर आपने फॉर्म सबमिट कर दिया है तो उसमें कोई भी एडिटिंग जो है दोस्तों नहीं की जा सकती, ऐसा आयोग का कहना है। ऐसे अभ्यर्थी आवेदन पत्र की अंतिम तिथि तक त्रुटिपूर्ण आवेदन पत्र को कैंसिल कर, जी हाँ कैंसिल कर पुनः दोबारा आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए आवेदन पत्र में ही कैंसिल बटन दोस्तों दिया गया है। ऐसे कैंसिल किए गए आवेदन पत्र का शुल्क दोस्तों वापस नहीं होगा। जी हाँ, जो भी आपके फॉर्म में अगर मिस्टेक हो गई है, छोटी सी भी दोस्तों अगर मिस्टेक हो गई है तो उसका शुल्क आपको कोई भी बोर्ड के द्वारा वापसी नहीं किया जाएगा।
ऐसा दोस्तों इसमें बताया गया है। आवेदन पत्र त्रुटिपूर्ण हो, इसके लिए आवश्यक है कि अभ्यर्थी आवेदन पत्र भरने के लिए पहले OTR one time registration को सावधानी पूर्वक देख ले व उसे त्रुटि रहित कर दें, उससे आवेदन पत्र स्वतः त्रुटि रहित हो जाएगा। यहाँ पर यह पुनः सूचित करना है कि ओटीआर के कुछ फील्ड जैसे नाम, पिता का नाम, जन्मतिथि आदि को माई रिक्वेस्ट विकल्प पर जाकर रिक्वेस्ट भेजकर ही दोस्तों संशोधित किया जा सकता है। आयोग द्वारा पूर्व में भी संवाद सत्रह द्वारा अभ्यर्थियों को सूचित किया गया है कि वे अपना ओटीआर यूजर नेम व पासवर्ड सुरक्षित रखें, वह समय समय पर अपना ओटीआर भी दोस्तों अपडेट करते रहें, जिससे कि उन्हें भविष्य में आवेदन पत्र भरते समय किसी भी प्रकार की कोई कठिनाई न हो। यहाँ यह भी अनुरोध है कि अब अगला आवेदन पत्र भरने से पूर्व अपने ओटीआर का विवरण पुनः एक बार चेक कर लें। व ओटीआर विवरण पूर्ण रूप से शुद्ध व सही होने पर ही अगला आवेदन पत्र भरे, क्योंकि ओटीआर में भरी गई जानकारियों जानकारी आवेदन में स्वतः भरी जाएगी। ये कहना आपके सचिव संतोष बडोनी ने, बडोनी जी का, ठीक है। तो कहने का मतलब दोस्तों ये है, आप मुझे गलत गलत मत समझना, किसी राजनीति से प्रेरित होकर नहीं समझना। कहने का मतलब ये है कि उत्तराखंड आयोग एक तो बेरोजगारों पर एक तरह एक तरह से चोट करते जा रहे हैं, चाहे वो उत्तराखंड सरकार की बात हो, चाहे भारत सरकार की बात हो। वहीं जो बेरोजगार युवा हैं दोस्तों, उनको लूटने की जो एक कवायद है वो उत्तराखंड आयोग की तरफ से अब यहाँ पर जारी आप सभी देख पा रहे होंगे कि इस तरह की जो घटना है दोस्तों, ऐसी कोई ज़रूरी नहीं है, ऐसी कोई ज़रूरी नहीं था कि आयोग जब इतना बड़ा आयोग ने ओटीआर बनाया है तो दोस्तों उसमें एक ऑप्शन एडिट का भी होना चाहिए था, लेकिन ये इस प्रकार से दोस्तों आप सभी जानते हैं कि ये एक पैसा कमा रहे हैं, ठीक है। मैं बिल्कुल दोस्तों स्पष्ट बोलता हूँ, चाहे किसी को बुरी लगे चाहे भली लगे, चाहे मेरा जो चैनल है आप अनसब्सक्राइब कर देना, इसकी मुझे कोई चिंता नहीं होती, लेकिन मैं जो बात हमेशा कहता हूँ, आप मेरी सारी वीडियो देखना, बिल्कुल सही बात कहता हूँ, ठीक है। ये जो अभ्यर्थी हैं बेचारे जो बेरोजगार हैं, इनके साथ बहुत बड़ा धोखा है ये, ठीक है। जिस प्रकार से उत्तराखंड सरकार ने बंद दरोगा की भर्ती में इतने चालीस हज़ार बच्चों के पैसे की जो फीस ले ली, उसके बाद अब फार्म भरने के बाद जो फीस जो इतने लाख फार्म भरे गए दोस्तों, ये जो अभी आपकी सात सौ छियालीस वैकेंसी निकली हुई है टैक्स कलेक्टर वाली, अमीन वाली, तो बहुत बहुत ऐसी जो मामूली सी त्रुटियां हो जाती हैं, ठीक है। तो उसका मतलब ये नहीं कि आपको उसको दोबारा करना पड़े, लेकिन आयोग ने यहाँ पर दोस्तों साफ-साफ बता दिया है कि वो फॉर्म आपको दोबारा भरना पड़ेगा। यदि आपके आवेदन पत्र में छोटी सी भी त्रुटि है दोस्तों, तो भी आपको दोबारा फीस भरनी पड़ेगी, दोबारा आवेदन पत्र भरना पड़ेगा, ठीक है।
एक विद्यार्थी हैं दोस्तों, उनके मन की पीड़ा मैं आपको बता दूं इस वीडियो में। उन्होंने एक बहुत ही अच्छी बात लिखी है जो मैं आप सबको बताना चाहता हूं, आप सबके सामने शेयर करना चाहता हूं कि आयोग का संवाद 45 के अनुसार यदि किसी के फॉर्म भरते वक्त त्रुटि हो गई तो फॉर्म दोबारा भरो, परंतु फीस दोबारा सबमिट करनी होगी। तो क्या आयोग हर तरफ से पैसे लूटना चाहता है? कई ऐसे अभ्यर्थी हैं जो सुदूर क्षेत्रों से हैं और पहली बार फॉर्म भर रहे हैं और फॉर्म भरते समय गलतियां तो सबसे होती हैं, तो क्या आयोग को आवेदन पत्र में एडिट करने का ऑप्शन नहीं रखना चाहिए? दोस्तों आप सभी जानते हैं कि बहुत से बच्चे बेचारे पहली बार फॉर्म भर रहे हैं, उनसे मामूली सी गलतियां हो भी जाती हैं या साइबर कैफ़े से भी, क्योंकि इनका जो ओटीआर सिस्टम है दोस्तों बहुत बड़ा है, एक आध मिस्टेक तो हो ही जाती है। तो उसका मतलब ये थोड़ी नहीं होता कि दोस्तों आप दोबारा फीस लें बच्चों से, उनको लूटें, ठीक है। तो इनकी ये बात मुझे बहुत अच्छी लगी, इसलिए मैं दोस्तों आप सबके सामने शेयर करना चाहता हूँ। वैसे भी इस कोरोना काल में जिसके डॉक्यूमेंट की वैधता ख़त्म हो गई हो तो वो कैसे बनवाएगा अपना डॉक्यूमेंट? डॉक्यूमेंट की वैधता का मतलब होता है जैसे आपका मूल निवास होता है, जाति प्रमाण पत्र होता है, तो उसकी तीन साल की या चार साल की वैधता होती है, ठीक है, उसको नवीनीकरण कराना होता है। या जैसे रोजगार पंजीकरण होता है आपका एम्प्लॉयमेंट ऑफिस में, तो उसकी वैधता होती है। अब कोरोना के काल में यदि उसकी वैधता ख़त्म हो गई हो तो वो दोस्तों कैसे जाके वहाँ पर बनवाएगा, ठीक है। आयोग तो उसको आयोग तो बता देगा कि आपके डॉक्यूमेंट गलत हैं, जब भी अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है। तो वैसे भी इस कोरोना काल में जिसके डॉक्यूमेंट की वैधता खत्म हो गई है वो कैसे बनवाएगा अपना डॉक्यूमेंट? या आयोग के पास पैसे की कमी हो गई है जो बेरोजगारी छात्रों से इस प्रकार द्वारा फीस सबमिट करने को कहा जा रहा। आयोग को आवेदन पत्र में एडिट के ऑप्शन रखने में क्या दिक्कत है? ऐसे में तो ओटीआर का कोई फ़ायदा ही नहीं है, क्योंकि भर्ती आती है या दो या तीन साल बाद, तब तक तो डॉक्यूमेंट की वैलिडिटी वैसे ही दोस्तों समाप्त हो जाती है। पेपर करवाते ही जल्दी तो एक बात थी, पेपर का तो अता पता नहीं है, बस पैसे ही चाहिए। तो ये बहुत अच्छी बात लगी दोस्तों, इसलिए मैंने आपके सामने शेयर की। दोस्तों आपको अब चुप नहीं बैठना है, आपको ट्विटर है, ट्विटर के माध्यम से आयोग आयोग को और त्रिवेंद्र रावत जी जो मुख्यमंत्री सीएम साहब हैं उनके संज्ञान में दोस्तों ये सब बातें लानी पड़ेंगी। आप कब तक इस प्रकार से फीस भरते रहेंगे, किस प्रकार कब तक लूटते रहेंगे? आप बेरोजगार हैं, ठीक है, आपको अपनी बात खुद ही उठानी पड़ेगी दोस्तों। तो ये कुछ इम्पोर्टेंट खबर थी दोस्तों, और हमारे YouTube channel Gajendra education point को आप बिल्कुल तुरंत सब्सक्राइब कर लो, बिल्कुल, क्योंकि दोस्तों उत्तराखंड की बिल्कुल लेटेस्ट न्यूज़, हर न्यूज़ और उत्तराखंड की समस्त जानकारी आपको हमारे चैनल पर बिल्कुल ऑथेंटिक दी जाएगी, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों हमारी इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक दोस्तों शेयर ज़रूर कीजिएगा, जिससे कि बहुत लोगों तक ये बात पहुंच सके। बस आप में दोस्तों यही कमी है कि मैं आपके लिए इतनी मेहनत करता हूं और आप हमारे लिए एक छोटा सा काम नहीं कर सकते शेयर करने का। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करे करो दोस्तों, तभी तो पता चलेगा कि लोगों को कि जो आयोग है वो क्या करने जा रहा है। आपने जो फॉर्म भर दिए, कुछ तो बच्चे बेचारे ऐसे हैं फॉर्म भर दिए, उन्हें पता ही नहीं है कि हमारा जो टी आर एस सही है गलत है, उन्होंने मैच ही नहीं किया कभी अपने डॉक्यूमेंट के साथ। तो अभी भी दोस्तों आपके पास टाइम है, 22 तारीख लास्ट डेट है 746 वाली वैकेंसी की। अगर आपके कोई फॉर्म में गलती हो गई है तो दोस्तों आप एक बार चेक कर लेना, और गलती हो गई होगी तो दोस्तों आपको फॉर्म दोबारा से भरना, सब सबमिट करना पड़ेगा। तो इसलिए इस वीडियो को दोस्तों जनहित के लिए शेयर कीजिए। ऐसे नहीं कि मैं किसी, अगर आप मेरी इस वीडियो से मैं आपके लिए लाखों रुपए कमा लूँगा, मेरे कमाई का कोई स्रोत नहीं है दोस्तों इस वीडियो से, ठीक है। तो इसलिए जनहित में आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक दोस्तों शेयर कीजिए, जिससे कि दोस्तों जिनके फॉर्म गलत हो गए हैं वो अपने फॉर्म सही कर सकें। तो चलिए दोस्तों, मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। तब तक आप बने रहिए Gajendra Education के पॉइंट, Gajendra Education point के साथ। Thank you video देखने के लिए दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।